Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I am Doctor Adil DHMS. मेरे यूट्यूब चैनल के तमाम दोस्तों, उम्मीद करूंगा आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कीजिएगा ताकि मेरे आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सकें। आज आपके साथ मैं जो शेयर करूंगा, आज का जो टॉपिक है वो है बांझपन। बांझपन की कुछ मखसूस मखसूस अलामात आपके सामने रखूँगा और आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा सुनिएगा ताकि आपको समझ आए। इंशाल्लाह एक एक वर्ड्स आपके साथ शेयर करने की कोशिश करूँगा ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो, परेशानी पैदा ना हो। और आखिर तक सुनिएगा क्योंकि मैंने आखिर पे इलाज पर बात करनी है, मेडिसिन बताऊंगा। इंशाल्लाह आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। बांझपन के अंदर बे औलाद होना औरत के लिए बड़ा मनहूस समझा जाता है। ऐसी औरत अपने आप को बड़े बदकिस्मत समझती है या ख़्याल करती है। रहम में पैदाइशी नुक्स होना, मसलन रहम न होना या बहुत छोटा हो जाना, रहम की गर्दन या मुंह का बंद होना या बहुत तंग होना, रहम का टल जाना या रहम का झुक जाना या बाहर निकल आना, रहम की रसोली, वरम, रहम, फतूर हैज़, मसलन हैज़ का बहुत कसरत से आना या हैज़ का ना आना। ये अलामात असबाब मर्ज़ पर बात कर रहा हूँ, ठीक है। हैज़ का बहुत तकलीफ़ और बेमकदार खफीफ आना, लिकोरिया, सैलान रहम, अंदराम नहानी की सोजिश, इसका बंद हो जाना, सुजाक भी इसका सबब हुआ करता है।
कमज़ोरी, मोटापा, बहुत दिमागी मेहनत करना और अटल उम्र की शादी भी बाज़ औक़ात बांझपन का सबब हुआ करती है। ज़्यादा अयाशी की ज़िंदगी बसर करना, ख़ासकर बेकसरत शराब नोशी बांझपन का सबब हुआ करती है। ज़्यादा मुरगन ग़िज़ा या जो मुरगन ज़्यादा अशिया खाते हैं या मरचनाट वाली चीज़ें खाते हैं, चरचराट जिसको हम कहते हैं, और वर्जिश न करना, इससे रहम में बहुत चर्बी बढ़ जाती है और बांझपन का मूजिब होती है। नेज़ खावंद और बीवी आपस में मुताबिक़त, एक दूसरे से नफ़रत करना या ज़्यादा गमगीन रहना बहुत हद तक बांझपन को पैदा करते हैं। आगे इसके ऊपर आगे आ जाता है इलाज। इलाज के अंदर हम कुछ मेडिसिन्स पे बात कर लेते हैं। Number one borax, number two conium, number three iodium, number four baryta carb, number five calcarea carb, number six cannabis, number seven ferrum phos, number eight nux vomica, number nine phosphorus, number ten acid phos वगैरह वगैरह। इसमें काफ़ी सारी मेडिसिन आ जाती हैं, तो आप सब इनको स्टडी भी कर सकती हैं। ये बांझपन के अंदर आती हैं, ठीक है। इनको आप स्टडी कीजिएगा, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपको बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट्स मिलेंगे। और आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कीजिएगा ताकि मेरे आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सकें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।